I once again welcome you all to Awakening Classes. आज indian polity का फोर्थ लेक्चर है, इसमें हम first part of Indian constitution के बारे में डिस्कस करेंगे। First part of Indian constitution को हम union and it's territory के नाम से भी जानते हैं। टोटल indian constitution में 25 पार्ट्स हैं, हर पार्ट्स के अंदर आर्टिकल्स होते हैं। इसी तरह फर्स्ट पार्ट के अंदर जो चार आर्टिकल्स हैं उनके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे, प्लस कुछ लिंग्विस्टिक कमीशंस आई थी और उनके बेसिस में जो स्टेट्स और यूटीज बनी थी उनके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहला आर्टिकल जो है वो डिफाइन करता है इंडिया को, that is Bharat, a union of states. देखो इंडिया को यहाँ पर एक और नाम से बुलाया गया भारत, मतलब हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में इंडिया भी वर्ड मेंशन है और भारत भी मेंशन है। रिसेंटली 2021 में सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक प्ली जाती है कि क्यों ना इंडिया मॉडर्न नेम है ना बेसिकली, क्यों ना इंडिया का नाम कॉन्स्टिट्यूशन से हटा के सिर्फ भारत कर देते हैं, ठीक है, क्योंकि भारत एक एंशिएंट नेम है तो इंडिया को क्यों ना भारत बुलाएँ। तो हमारे सुप्रीम कोर्ट ने इस प्ली को रिजेक्ट कर दिया। क्या कह के रिजेक्ट किया? उन्होंने ये कहा कि ऑलरेडी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में भारत वर्ड मेंशन है, तो हमें इंडिया को हटाने की क्या ज़रूरत है। अगर भारत मेंशन नहीं होता तो हम इंडिया को हटा देते। इंडिया भी मेंशन है और भारत भी मेंशन है तो दोनों ही चलेंगे, ठीक है। तो इसका मतलब हम इंडिया भी बोल सकते हैं और भारत भी बोल सकते हैं। और इंडिया को कैसे डिफाइन किया हुआ है? Union of states. देखो यूनियन ऑफ स्टेट्स क्या होता है? यूनियन ऑफ स्टेट्स में दो चीज़ें आ जाती हैं। सबसे पहली बात कि ये किसी भी तरह से फेडरेशन ऑफ स्टेट नहीं है। फेडरेशन ऑफ स्टेट का मतलब होता है कि ये नहीं है कि स्टेट्स ने आपस में मिलके कोई एग्रीमेंट साइन करके इंडिया को बनाया। जैसे ये नहीं है कि तमिलनाडु, केरला, कर्नाटका ने मिलकर या गुजरात ने मिलकर ये एग्रीमेंट किया कि हम इंडिया बनाते हैं, ऐसा नहीं है। जबकि यूएस में ऐसा ही है। यूएस की 50 जो प्रोविंसेस थी उन्होंने आपस में ये एग्रीमेंट किया और एक यूएस बना है। तो इंडिया यूनियन ऑफ स्टेट है, ना कि फेडरेशन ऑफ स्टेट। ये किसी भी एग्रीमेंट से नहीं बना। सेकंड, यूनियन ऑफ स्टेट होने का ये फ़ायदा है कि इंडिया के किसी भी स्टेट को ये हक नहीं है कि वो इंडिया से अलग हो सके, कोई भी स्टेट इंडिया से अलग नहीं हो सकता, ठीक है। तो फर्स्ट आर्टिकल बेसिकली इंडिया को डिफाइन करता है भारत, और वो कैसा है? एक यूनियन ऑफ स्टेट। अब दो चीज़ें आ जाती हैं, एक होती है टेरिटरी ऑफ इंडिया और एक हम बोलते हैं यूनियन ऑफ इंडिया। इन दोनों के बारे में एक माइन्यूट सा इनमें डिफरेंस है, माइन्यूट नहीं बहुत बड़ा डिफरेंस है, इसको हम समझते हैं। यूनियन ऑफ इंडिया में सिर्फ क्या आ जाती हैं, जो इंडिया की स्टेट्स आ गई, ठीक है, वो यूनियन ऑफ इंडिया का पार्ट है। बट टेरिटरी ऑफ इंडिया एक बहुत ब्रॉडर टर्म है। टेरिटरी ऑफ इंडिया में इंडिया की स्टेट्स भी आ जाती हैं, इंडिया में जो यूनियन टेरिटरीज हैं, जो यूनियन टेरिटरीज वो होती हैं जो डायरेक्टली सेंट्रल जिन पे कंट्रोल होता है, ठीक है। और थर्ड होती है territories that may be acquired by India at any time. तो TRITORY ऑफ इंडिया में स्टेट्स भी आ जाती हैं, यूटीज भी आ जाती हैं और वो टेरिटरीज भी आ जाएंगी जो इंडिया कभी ना कभी एक्वायर कर चुका है या करेगा, ठीक है। तो आपको TRITORY ऑफ इंडिया का कंसेप्ट थोड़ा समझ आया। तो TRITORY ऑफ इंडिया एक ब्रॉडर टर्म है, यूनियन ऑफ इंडिया एक स्मॉलर टर्म है। आर्टिकल सेकंड क्या कहता है? आर्टिकल सेकंड हमारे पार्लियामेंट को पावर देता है कि वो इंडिया के यूनियन में किसी भी नई स्टेट को ऐड कर सकता है और कोई भी नई स्टेट बना सकता है। देखो, आपको आर्टिकल टू और आर्टिकल थ्री का डिफरेंस समझना है। आर्टिकल टू बेसिकली एक तरह की एक्सटर्नल एडजस्टमेंट है, आपने ये याद रखना है, और आर्टिकल थ्री एक तरह की इंटरनल एडजस्टमेंट, ठीक है। जैसे आपका घर है ना, आपकी फैमिली में अगर पांच मेंबर्स हैं और अगर कोई छठा मेंबर आ जाता है तो आपने क्या एडजस्टमेंट करनी होगी, वो आर्टिकल टू के थ्रू आप करोगे, करनी पार्लियामेंट नहीं है, ठीक है। और अगर आपके घर में पांच मेंबर्स हैं और वो आपस में ही अपने रूम्स में चेंजिंग लाना चाहते हैं, तो वो अगर आपने एडजस्टमेंट करनी है तो वो आर्टिकल थ्री से होगी। इसका मतलब ये है कि अगर सपोज करो एक नई TRITORY इंडिया में ऐड हो रही है तो इंडिया में क्या एडजस्टमेंट की जाएंगी, मतलब वो जो नई TRITORY ऐड होगी उसको स्टेट बनाया जाएगा, यूटी बनाया जाएगा, किसके साथ ऐड किया जाएगा, ये सारा आर्टिकल टू के थ्रू देखा जाता है। और अगर इंडिया के ऑलरेडी इंडिया के अंदर, अंदर जो स्टेट्स हैं, जैसे सपोज करो गुजरात है, गुजरात का एरिया बढ़ाना है, गुजरात और महाराष्ट्र को जोड़ के कोई नई अब स्टेट बनानी है, ठीक है, गुजरात का नाम चेंज करना है, गुजरात की बाउंड्रीज को चेंज करना है, उनके एरिया को बढ़ाना है या कम करना है, ये सारी एडजस्टमेंट कौन से आर्टिकल के होंगी, आर्टिकल थ्री के थ्रू। तो आप इस एग्जांपल से समझ सकते हो, आप फाइव मेंबर्स फैमिली हो, अगर छठा मेंबर ऐड होता है तो वो आर्टिकल टू के थ्रू ऐड होगा, और अगर पांचों मेंबर्स जो आपके घर में हैं उन, उन, उनकी अगर आपने ओरिएंटेशन चेंज करनी है तो वो आर्टिकल थ्री के थ्रू होगा। ये दोनों आर्टिकल्स को आपको समझना है। तो आर्टिकल थ्री में पढ़ लेता हूँ। Formation of new state by separation from any state, किसी स्टेट से किसी एरिया को अलग करके नई स्टेट बनाना, या दो या दो से ज़्यादा स्टेट्स को जोड़ के नई स्टेट बनाना, किसी स्टेट का एरिया को इंक्रीज करना या डिक्रीज करना, किसी स्टेट की बाउंड्रीज को चेंज करना या नेम को चेंज करना, ये सारा आर्टिकल थ्री से होता है, ठीक है। आर्टिकल थ्री बेसिकली जो होता है ना, अगर आपने किसी स्टेट का सपोज करो एरिया चेंज करना है, उसके एरिया को कम करना है, तो इसके लिए आप क्या कैसे चेंज करोगे, उसका हम थोड़ा क्राइटेरिया समझते हैं। देखो, अगर आपने किसी स्टेट का एरिया चेंज करना है, आप क्या करोगे, पार्लियामेंट में एक बिल लाओगे, ठीक है, कि हमने उस स्टेट का एरिया चेंज करना है। लेकिन वो बिल आप तभी ला सकते हो, उससे पहले आपको प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन लेनी पड़ेगी कि हम ऐसा बिल ला रहे हैं, प्रेसिडेंट रिकमेंड करेगा तो आप वो बिल पार्लियामेंट में आपने लाना है, ठीक है। फिर जब वो बिल पार्लियामेंट में आएगा तो जिस स्टेट का आप एरिया वगैरह चेंज करें उस स्टेट का जो लेजिस्लेचर होगा, जो लेजिस्लेटिव असेंबली होगी, उधर ये भेजा जाएगा कि आपकी स्टेट का एरिया चेंज हो रहा है, ठीक है। अब क्या पता वो स्टेट चाहे कि एरिया चेंज ना हो तो वो वापस बोलेगी कि एरिया चेंज नहीं होना चाहिए, बट ये जो स्टेट बोल रही है ना कि एरिया चेंज नहीं होना चाहिए, प्रेसिडेंट माने या ना माने ये उनकी अपनी मर्जी है। इसका मतलब ये है कि जब भी किसी स्टेट का एरिया या नाम चेंज हो रहा है ना, तो स्टेट का उसमें कोई इतना इंपॉर्टेंट रोल नहीं है। मेनली जो लोकसभा या राज्यसभा डिसाइड करेंगी वही मान्य होगा, ठीक है। तो बेसिकली अगर आपने किसी स्टेट का एरिया चेंज करना है आर्टिकल थ्रू थ्री के थ्रू, तो आपने क्या करना है, सिंपली प्रेसिडेंट की प्रायर रिकमेंडेशन पे एक पार्लियामेंट में बिल लाना है और उस बिल को सिंपल मेजोरिटी से पास करवा देना है। कैसे पास करवा देना? सिंपल मेजोरिटी। सिंपल मेजोरिटी होता है वन थर्ड। अगर सपोज करो तीन सौ मेंबर हैं और अगर सौ मेंबर, वन थर्ड कितना हो गया, सौ मेंबर उसके हक में वोट कर देते हैं कि इसका एरिया चेंज होना चाहिए, तो एरिया चेंज हो जाएगा। ये बेसिकली क्राइटेरिया। तो यहाँ से आपको समझ आया कि अगर आपने नई TERRITORY को ऐड करना है उसकी पावर भी पार्लियामेंट में है, और एक स्टेट का जो एग्जिस्टिंग STATES हैं उनका एरिया वगैरह चेंज करना है, ये तीन चार चीज़ें, और ये पावर भी किस में है, पार्लियामेंट में है, और वो भी सिंपल मेजोरिटी से ही ये चेंज हो जाएगा। अब आर्टिकल फोर क्या कहता है? आर्टिकल फोर ये कहता है कि laws made under article two and three, इन दो और तीन में जो भी लॉज बनाए जा रहे हैं are not considered as amendment under article three sixty eight। देखो हमारे CONSTITUTION का जो आर्टिकल थ्री सिक्सटी एट है ना, वो मेनली डील करता है अमेंडमेंट टू CONSTITUTION। मतलब अमेंड अमेंडमेंट मतलब होता है चेंजेस। अगर आपने किसी अपने CONSTITUTION में किसी भी जगह में चेंज करना है ना कुछ, उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, अमेंडमेंट करनी पड़ेंगी। अमेंडमेंट कौन से आर्टिकल के थ्रू होती है, थ्री सिक्सटी एट के थ्रू। बट फोर्थ आर्टिकल ये कहता है कि जब आपने टू और थ्री आर्टिकल्स में जो चेंजेस बताए हुए हैं वो करने हैं, तो उसके लिए आपको थ्री सिक्सटी एट के थ्रू अमेंडमेंट नहीं करनी, आप सिंपली सिंपल मेजोरिटी से, मैंने आपको पहले ही बता दिया, आप सिंपल सिंपल मेजोरिटी से पास करवा दो तो आपका जो काम है वो हो जाएगा। उसके लिए आपको CONSTITUTION में अमेंडमेंट अंडर आर्टिकल थ्री सिक्सटी एट करने की जरूरत नहीं। बेसिकली थ्री सिक्सटी एट के थ्रू अगर आपको अमेंडमेंट करनी हो तो आपको टू थर्ड मेजोरिटी चाहिए, आपको इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो ये बेसिकली हमारे पहले चार आर्टिकल्स थे। देखो अब मैं आपको एक चीज़ यहाँ पर समझाने की कोशिश करता हूँ। देखो हमने ये तो कह दिया कि हम नई TERRITORY को ऐड कर सकते हैं इंडिया में, ठीक है, अपनी किसी TERRITORY का एरिया भी चेंज कर सकते हैं, उसको चेंज कर सकते हैं। अगर हम ये सब कर सकते हैं तो क्या हम अपनी किसी TERRITORY को किसी दूसरी कंट्री को दे सकते हैं? उसके लिए क्या वो भी सिंपल मेजोरिटी से ही पास हो जाएगा पार्लियामेंट से? तो ये बेसिकली एक केस उठा था सुप्रीम कोर्ट में कि बेसिकली होना क्या था कि इंडिया ने कुछ बांग्लादेश में जो टेरिटरीज थी वो देनी थी, जो बांग्लादेश को देनी थी वेस्ट बंगाल की कुछ। बेसिकली हुआ क्या था, आपको पता है ना 1947 में जब पार्टीशन हुआ था तो पंजाब का रीजन को टूट के एक तो वेस्ट पाकिस्तान बना था, एक बांग्लादेश वाला जो आज बांग्लादेश है वो बेसिकली ईस्ट पाकिस्तान बना था, बीच में था हमारा इंडिया, हमारा प्यारा भारत। अब देखो एक बेसिकली होता क्या है कि ये जो बांग्लादेश है ना उसमें कुछ टेरिटरी में जो लोग हैं ना उनकी थोड़ी सिमिलरिटीज़ थी इंडिया की कुछ टेरिटरीज में, और कुछ यहाँ पर जो लोग थे वो बेसिकली बांग्लादेश को ज्वाइन करना चाहते थे। अब इंडिया की जो गवर्नमेंट थी वो ये एरिया जो है ये बांग्लादेश को देना चाहती थी, तो वो सोच रही थी कि हम सिंपल मेजोरिटी से पास करके बांग्लादेश को दे देते हैं। बट सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि अगर आपको इंडिया की किसी TERRITORY को किसी दूसरी कंट्री को देना है तो उसके लिए आप ये सिंपल मेजोरिटी से आर्टिकल 2 का यूज़ करके नहीं दे सकते, उसके लिए कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट ही होगी अंडर आर्टिकल 368। तो आपको ये पॉइंट याद रखना है कि जब भी हम अपनी किसी TERRITORY को किसी दूसरी कंट्री को देंगे तो उसके लिए कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट ही पास होगा अंडर आर्टिकल 368, उसके लिए हम सिंपल मेजोरिटी से नहीं कर सकते। बट अगर हमें किसी TERRITORY को इंडिया में ऐड करना है या एग्जिस्टिंग इंडिया की किसी स्टेट को चेंज करना है, उसके लिए हमें अंडर 368 अमेंडमेंट की ज़रूरत नहीं होती है, वो हम सिंपल मेजोरिटी से ही पास करवा सकते हैं। I hope ये आप पॉइंट आपको अच्छे से समझ आया। अगर नहीं भी समझ आए तो रिकैप करके सुन लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब देखो, अब जब हमारा इंडिया जो है जब वो आज़ाद हो जाता है 1947 में, उस टाइम जो है प्रिंसली स्टेट, मैंने आपको पहले ही बताया था 1947 से पहले एक तो ब्रिटिश प्रोविंसेस थी, ठीक है, और दूसरा क्या था, प्रिंसली स्टेट्स। ब्रिटिश प्रोविंसेस वो थी जिन जिनको डायरेक्टली जो ब्रिटिश गवर्नमेंट के अंदर आती थी, और प्रिंसली स्टेट वो थी जहाँ पर प्रिंस वगैरह रूल करते थे, बट सुपीरियर अथॉरिटी वहाँ पर भी ब्रिटेन की थी। अब जब इंडिया आज़ाद हुआ तो इन प्रिंसली स्टेट को ये ऑप्शन दिया गया कि या तो आप इंडिया को ज्वाइन कर लो या पाकिस्तान को, या फिर इंडिपेंडेंट रह सकते हो। तो इनिशियली 549 जो थे 552 प्रिंसली स्टेट में से इन्होंने ज्वाइन कर लिया इंडिया को। तो जो ये तीन बचे ना, जैसे हैदराबाद, जूनागढ़ और जम्मू कश्मीर, इन्होंने इनिशियली मना कर दिया कि हम ना ही इंडिया को ज्वाइन करेंगे ना पाकिस्तान को, ना हम रहेंगे इंडिपेंडेंट। इनको एक्वायर करने के लिए हैदराबाद को एक्वायर किया गया है by police action, police action के थ्रू। ये आपको याद रखना है, एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछते हैं कि कौन सी ऐसी तीन बड़ी प्रिंसली स्टेट थी जिन्होंने इनिशियली मना कर दिया ज्वाइन करने से, तो उसमें हैदराबाद, जूनागढ़ और जम्मू कश्मीर। एक ऐसा ऑप्शन होगा जो नहीं होगा तो आपने उसको एक्सक्लूड करना है।
जूनागढ़ को ऐड किया गया इंडिया में बाय रेफरेंडम करवा के। रेफरेंडम होता है लोगों में वोटिंग करवा के। बेसिकली जूनागढ़ की आप डेमोग्राफी समझो, जूनागढ़ के जो राजा थे ना, प्रिंस थे, वो मुस्लिम थे, ठीक है, बट इधर की जो 80% पॉपुलेशन थी ना वो हिंदू मेजोरिटी थी यहाँ पे। तो जब वहाँ पर रेफरेंडम हुआ उन्होंने इंडिया को फेवर करा और जूनागढ़ इंडिया में ऐड हो गया। तो जम्मू कश्मीर का तो आपको पता है कि by instrument of accession sign हुआ था उसके, क्योंकि पाकिस्तान ने इंडिया पे अटैक कर दिया था, तो इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन के थ्रू जो जम्मू कश्मीर है वो इंडिया का पार्ट बना था, ठीक है। अब जब 1947 में हमारा देश आज़ाद हो जाता है, उसके बाद ये प्रिंसली STATES भी ऐड हो जाती हैं, और 1950 में उस टाइम हमारी जो इंडिया के जितने भी पार्ट थे उनको चार पार्ट में क्लासीफाई, जितनी भी स्टेट थी उनको चार पार्ट में क्लासीफाई किया था। इसको फोर फोल्ड क्लासिफिकेशन भी कहते हैं। पार्ट ए में मेनली आ जाती थी जो ब्रिटिश प्रोविंसेस थी पहले, देखो पहले थी ना इलेवन प्रोविंस, इलेवन में से दो तो चलेगी पाकिस्तान में भाई, कितनी बची नाइन। वो जो नाइन प्रोविंसेस थी उनको बनाया गया पार्ट ए। पार्ट बी में आ गई ये प्रिंसली स्टेट थी जिनका लेजिस्लेचर था, तो ये बन गया पार्ट बी। पार्ट सी में कुछ प्रिंसली STATES थी और कुछ चीफ कमिश्नर प्रोविंसेस थी, और पार्ट डी में एक सेंट्रली जो administer Andaman and Nicobar island थे, ठीक है। तो ये बेसिकली टोटल कितने थे तब, nine nine eighteen, ten twenty eight और ट्वेंटी नाइन STATES थी तब, ठीक है, जिनमें से नाइन जो है वो पार्ट ए में थी, नाइन पार्ट बी में थी, और टेन जो है पार्ट सी में थी और अंडमान एंड निकोबार पार्ट डी में थी, ठीक है। ये मेनली उन इलेवन प्रोविंसेस में से नाइन प्रोविंसेस थी, तो ये आप देख सकते हो, थोड़ा थोड़ा इनका आइडिया रख सकते हो, बाकी इसमें से इतना क्वेश्चन आने की चांसेस कम है। नेक्स्ट, अब क्या हुआ कि इनिशियली तो ये डेमो ऐसे STATES को डिवाइड किया था, बट क्या होता है 1940 से जैसे ही देश आज़ाद हुआ ना, उसके बाद एक डिमांड उठने शुरू होगी मेनली साउथ में कि जो STATES बने वो on the basis of language बने। जैसे एक एक जगह में जो लैंग्वेज जो लैंग्वेज बोली जाती है, जैसे अगर सपोज करो कहीं पर तमिल बोली जाती है तो वो तमिल लोगों को इकट्ठा करके एक स्टेट बना दी जाए, जहाँ पर तेलुगु बोली जाती है उनको इकट्ठा करके एक स्टेट बना दी जाए, ऐसी डिमांड उठने शुरू हो। अब ये डिमांड उठने शुरू होगी तो इसके लिए कमीशन बनाएगी, क्या लैंग्वेज को लेकर किसी स्टेट को बनाया जा सकता है, रीऑर्गेनाइज किया जा सकता है कंट्री को on the basis of language. तो सबसे पहली जो कमीशन बनी वो बनी धर कमीशन। का नाम है कमीशन का, ये मैंने आपको बोला भी था, धर कमीशन आगे भी आएगी। ये एक LINGUISTIC COMMISSION बनी 1948 में, ये आपने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में भी पढ़ा है। और ये अंडर किसके अंडर थी?
एस के धर की अंडर चेयरमैनशिप में ये बनी। इसने रिकमेंड क्या किया, देखो इसने ये रिकमेंड किया कि लैंग्वेज Reorganization का फैक्टर नहीं हो सकता। देखो ना, आप खुद समझो, अगर हम लैंग्वेज के बेसिस में एक स्टेट्स बना रहे हैं तो एक लैंग्वेज में एक, ये तो हम देश को तोड़ रहे हैं, देश को स्ट्रेंथ स्ट्रेंथनिंग, हमें देश को स्ट्रेंथन करना है, हम उसको तो डिवाइड कर रहे हैं ना कि एक लैंग्वेज वाली एक स्टेट बन जाए, दूसरी लैंग्वेज वाले दूसरी स्टेट। इसीलिए धर कमीशन ने रिकमेंड किया था कि लैंग्वेज कोई फैक्टर नहीं होना चाहिए देश को रीऑर्गेनाइज करने का, जबकि हमें देखना है एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस। मतलब जैसे कोई अगर माउंटेनियस एरिया है उसको एडमिनिस्टर करने का तरीका अलग होगा, प्लेन एरिया को अलग होगा, तो एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस के हिसाब से हमें देश को रीऑर्गेनाइज करना चाहिए, ना कि लैंग्वेज के बेस। फिर एक और कमेटी बैठी, जेवीपी कमेटी। इसमें जेवीपी, इसमें नाम इसलिए पड़ा J for Jawaharlal Nehru, V for Vallabh Bhai Patel और पी फॉर पट्टाभि सीतारमैया। इन्होंने भी रिजेक्ट कर दिया कि लैंग्वेज कोई भी फैक्टर नहीं हो सकता। बट साउथ में बहुत ज़्यादा डिमांड उठ रही थी कि बेसिकली आंध्र प्रदेश अलग स्टेट बनाई जाए। तो देखो मद्रास जो थी तमिलनाडु जो आज प्रेजेंट है, मद्रास थी वो बेसिकली तमिल स्पीकिंग लोग थे, आंध्रा वाले थे तेलुगु स्पीकिंग, तो वो पहले ही इकट्ठे था। तो ये इन लोगों की एक डिमांड उठी कि आंध्रा को अलग किया जाए मद्रास से, मतलब तेलुगु स्पीकिंग लोग जो हैं वो अलग हो जाएं तमिल स्पीकिंग से। तो एक पहली लिंग्विस्टिक स्टेट बन गई आंध्रा। जब ये लिंग्विस्टिक स्टेट बन गई तो पूरी कंट्री में प्रोटेस्ट स्टार्ट हो गया। हर कोई बोलने वाला गुजराती में मतलब हमारी अलग बने, मराठी हमारी अलग बने, तो ये डिमांड्स उठने शुरू होगी पूरे देश में। जब ये डिमांड उठनी शुरू होगी तो हमारी गवर्नमेंट को फाइनली एक कमीशन बैठाना पड़ा और उनको ये बोला गया कि आप लैंग्वेज को ही, मतलब बोला गया कि लैंग्वेज क्राइटेरिया बनाओ, बट क्या हो सकता है कि लैंग्वेज को हम बनाएं, किस तरह से बनाएं, बट हमें बनाना तो पड़ेगा because demand बहुत ज़्यादा थी। एक फजल अली कमीशन बना, फैज़ल अली की अंडर, इसमें तीन मेंबर थे, फैज़ल अली मेन थे और के एम पैनिकर और एच एन कुंजरू। इन्होंने ये तो रिजेक्ट कर दिया कि एक लैंग्वेज एक स्टेट नहीं होगी। ये नहीं है कि अगर तमिलनाडु तमिल स्पीकिंग लो, लोगों की स्टेट बनाए उसमें सिर्फ तमिल ही रहें, नहीं, उसमें तेलुगु भी रह सकते हैं। बट इन्होंने ये बोला कि लैंग्वेज क्राइटेरिया हो सकता है, मतलब हम स्टेट को on the basis of language divide कर सकते हैं। जैसे हम मराठी स्पीकिंग जो लोग हैं वो महाराष्ट्र में आ जाएं, ठीक है, हम ऐसी स्टेट बना सकते हैं महाराष्ट्र जिसमें मराठी स्पीकिंग लोग हों, लेकिन ये नहीं है कि इधर सिर्फ मराठी रह सकते हैं, इधर गुजराती भी रह सकते हैं। तो इन्होंने यही क्राइटेरिया बोला कि हाँ लैंग्वेज के बेसिस में आप स्टेट तो बना लो, बट ये नहीं होना चाहिए कि एक लैंग्वेज वाली एक स्टेट हो, मतलब एक स्टेट में सिर्फ एक ही लैंग्वेज बोलने वाले लोग रहें, दूसरी लैंग्वेज वाले आ ही ना सकें, ऐसा नहीं हो सकता। तो इंडिया में अभी फिर यही चला कि लैंग्वेज के बेसिस में रीऑर्गेनाइज किया गया स्टेट को, but one language one state वाले फैक्टर को निगलेक्ट करके। और उसकी बाद क्या हुआ कि ये जो हमारी फोर फोल्ड क्लासिफिकेशंस थी डिफरेंट स्टेट्स की, इनको रिमूव कर दिया गया। एक अमेंडमेंट लाई गई कॉन्स्टिट्यूशन में, सेवन्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट जिसको बोलते हैं, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है याद रखना। सेवन्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट ये आई थी 1956, ईयर मेंशन नहीं है, ये भी आपको याद रखना है। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंड किया गया सेवन्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट ऑफ 1950, जिसको स्टेट Reorganization एक्ट भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर स्टेट्स को रीऑर्गेनाइज किया गया था। और जिसकी, जिससे क्या हुआ कि पहले जो part A, part B, part C, part D, उसको ख़त्म करके दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया गया, फर्स्ट पार्ट स्टेट्स और सेकंड में union territory. और उस टाइम 14 स्टेट्स बनाई गई और 6 यूटीज थी। आप इनका नाम देख सकते हो। देखो उस टाइम इनिशियली अंडमान निकोबार तो आज भी यूटी है, दिल्ली भी है। उस टाइम हिमाचल प्रदेश को यूटी बनाया गया था, मणिपुर भी यूटी था, त्रिपुरा भी यूटी था, और धीरे धीरे ये बाद में फुल फ्लेज स्टेट्स बना दी गई, ठीक है। तो उस टाइम 1950 में, सॉरी 1956 में जो सेवन कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट आई तो कितनी स्टेट्स बनी? 14, और कितनी यूटीज बनी? 6। ये क्वेश्चन पेपर में पूछते हैं कि तब कितनी स्टेट्स थी और कितनी यूटीज थी। अब एक सिंपल सा क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ, एट प्रेजेंट आपने मुझे ये कमेंट बॉक्स में बताना है, एट प्रेजेंट इंडिया में कितनी स्टेट्स हैं और कितनी यूटीज हैं। I hope इस क्वेश्चन का आंसर सबको पता होगा, ये बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है। तो this is all about, uh, today's lecture. तो आज हमने इस लेक्चर में ये समझा कि पार्ट फर्स्ट के बारे में स्टडी किया कि पार्ट फर्स्ट में जो हमारे चार मेन आर्टिकल्स हैं उनके बारे में पढ़ा। तो सिंपल है, पहला आर्टिकल इंडिया को डिफाइन करता है यूनियन ऑफ स्टेट्स। सेकंड ये बोलता है कि जो एक्सटर्नल टेरिटरी जो हम एक्वायर करते हैं, इसकी मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। देखो जैसे 1975 में ना सिक्किम जो है वो इंडिया का पार्ट बना, ठीक है, सिक्किम इंडिया का पार्ट बना, तो ये आर्टिकल 2 के थ्रू बन, थ्रू बना होगा, ये 3 के थ्रू नहीं बना, ये 2 के थ्रू बना, क्योंकि वो पहले इंडिया का पार्ट नहीं था, अब नया इंडिया के यूनियन में ऐड हो रहा है, तो आर्टिकल 2 को यूज किया गया, ठीक है। आर्टिकल 3 में हम इंटरनल एडजस्टमेंट देखते हैं, अपनी फैमिली वाली आप लगा लो। और आर्टिकल 4 सिंपली ये कहता है कि जो लॉज बनाए जाते हैं अंडर 2 एंड 3 उनको हम अमेंडमेंट नहीं मानते अंडर आर्टिकल 368। अंडर आर्टिकल 368 में जो अमेंडमेंट है उनको बोलते हैं कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट, वो हम फर्दर डिस्कस करेंगे इनको इन डेप्थ। I hope आपको लेक्चर समझ आया हो। अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, और प्लस आप मेरे क्वेश्चन का आंसर देंगे कि इंडिया में एट प्रेजेंट कितनी स्टेट्स और यूटीज़ हैं। और दूसरी बात, मैं अपने Telegram चैनल का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप उसको ज्वाइन कर लें।
टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करने से एक तो आप वहाँ पर क्वेश्चन पूछ सकते हैं, डिस्कशन ग्रुप है वो। सेकंड, आपको pdf प्रोवाइड हो जाएगी। थर्ड, बहुत जल्दी हम Telegram channel में जो है क्विज़ के भी कंसेप्ट को लाएंगे, क्विज़ होगा हर इवनिंग में, तो वैसा हम सोच रहे हैं। तो आप अगर Telegram channel ज्वाइन कर लेंगे तो आपको बहुत हेल्पफुल हो जाएगा। और दूसरी बात, हमारा जो ये चैनल है वो अपनी इनिशियल फेज में है, तो अगर आपके नॉन में कोई स्टूडेंट्स हैं जो कॉम्पिटिटिव की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप उनके साथ शेयर कर सकते हैं, क्योंकि बहुत जल्द आप ये नहीं सोचना कि इधर इस चैनल में सिर्फ पॉलिटी के लेक्चर्स आ रहे हैं, बहुत जल्दी हम और भी सब्जेक्ट्स यहाँ पर स्टार्ट करने जा रहे हैं, तो आप उनके साथ शेयर कर सकते हैं। Thank you so much.